हेलो हेलो हेलो, कैसे हो आप सब? So today is Sunday Vaarta. Sunday Vaarta में बेसिकली हम बात करते हैं कि आपके क्या समस्याएँ हैं। जब आप NEET की तैयारी करते हैं तो बहुत सारे समस्याएँ आते हैं और वैसे ही समस्याओं को हम जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, आपके द्वारा समझना चाहते हैं, क्योंकि NEET एक बहुत बड़ा एग्ज़ाम है। इसमें करीब 16 से 18 लाख स्टूडेंट अपीयर होते हैं और आप सब बहुत दिलो जान से मेहनत करते हैं। इस मेहनत करते वक्त बहुत सारे छोटे-छोटे चीज़ों को ध्यान में रखते हैं कि आपको रिवीजन कैसे करना चाहिए, आ- आपको सही वक्त क्या है पढ़ने का, बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, राइट। तो उसी का उसी का एक सब चीज़ है, तो उसी से बात करने का बेसिकली प्रयास करते हैं हम सब। और hello Divya, hello Ashwini, hello Aman, hello Roni. फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए। Yes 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 yes. Hello Sana, hello Jyoti Prasad. So आप अपने प्रॉब्लम को पूछ सकते हैं, मैं भरसक प्रयास करूंगा कि आपसे आपके सारे प्रॉब्लम को आंसर कर सकूं। सो, आप अभी अभी आपको क्या लग रहा है कि अभी क्या तकलीफ़ है, क्या दिक्कत है? तकलीफ़ वर्ड एक्चुअली डॉक्टर हूँ तो हमेशा ऐसे ही सब निकलते रहते हैं, क्या तकलीफ़ है। आ, आप NEET की तैयारी कर रहे हैं तो अब अभी आपको क्या लगता है कि अभी क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं? सर NEET का एप्लीकेशन फॉर्म, देखिए डेट तो अनाउंस हो गई है, तो एप्लीकेशन फॉर्म भी बहुत जल्दी ही आ जाएगा। जैसे आएगा, मेरा NEET निश्चय चैनल है, Dr S K Singh का चैनल है, टेलीग्राम का है, ज़रूर फोकस, ज़रूर मैं आपको बताऊंगा। मार्क्स को कैसे इंक्रीज़ करें? देखिए रेणुका साहू जी, मार्क्स को इंक्रीज़ करने का एक तरीका है कि आप अपने थ्योरी पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करें, थ्योरी को मजबूत बनाएं। एक बार थ्योरी आपका मजबूत बन जाता है तो मार्क्स खुद ब खुद इंक्रीज़ हो जाएंगे, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। मार्क्स खुद ब खुद इंक्रीज़ हो जाएंगे, राइट? ठीक है, तो थ्योरी पे ज़्यादा फोकस करें रेदर देन एमसीक्यू। एमसीक्यू ठीक है, एमसीक्यू प्रैक्टिस करना चाहिए, इट्स ओके, बट uh, पहले आप थ्योरी पे फोकस करेंगे तब आप एमसीक्यू करेंगे तो काफ़ी कुछ अच्छा किया जा सकता है। मेरा वीक पॉइंट पता चल गया है सर, ग्रेट, बहुत अच्छी बात है। देखिए बहुत सारे लोग ड्रॉपर होंगे, उन्होंने NEET 2020 में एग्ज़ाम दिया होगा, NEET 2019 में एग्ज़ाम दिया होगा। आपको एक चीज़ ध्यान में रखना चाहिए कि अगर पॉसिबल हो तो ज़रूर थोड़ा सा आंख बंद करके सोचिए कि मैंने जब पिछले साल NEET दिया था तो उसमें क्या गलतियां मैंने की, क्या क्या चीज़ रह गया है मेरे से, मेरा वीक सब्जेक्ट कौन सा था जिसकी वजह से मैं एग्जामिनेशन सेंटर पे वीक सब्जेक्ट के साथ पहुंच गया। तो अगर आप देखिए, आपको आपसे बेहतर कोई नहीं जान सकता, मैं भी नहीं जान सकता हूँ। तो एक बार आप अपने से प्रश्न पूछें और आंसर लिखिए।
और उस पर काम करना शुरू करें। जैसे काम करेंगे बहुत ही बेहतर हो जाएगा, बहुत अच्छा करेंगे आप सब, राइट। तो जो भी वीक सब्जेक्ट है उसको जल्द से जल्द स्ट्रॉन्ग करिए, क्योंकि अब समय बीतता जा रहा है, अब मार्च जल्दी ही ख़त्म होने वाला है। और मेरा एक रिवीजन सीरीज़ भी चलता है, आप सबको पता होना चाहिए, अनअकैडमी के ऊपर, जिसका समय होता है सुबह नौ बजे और शाम को आठ बजे। और हम सब ट्यूसडे से शुरू करेंगे फिर से। उसमें कुछ ज़्यादा कुछ हुआ नहीं है, बट इस अप्रैल में कोशिश करेंगे कि बहुत सारा चीज़ को करा जाए, बहुत सारा चीज़, जी हाँ, बहुत सारा चीज़। लाइट की कमी रहे, एक सेकंड दीजिएगा। एक्चुअली यहाँ पे थोड़ा सा लाइटिंग वाइटिंग का नहीं पता है मुझे। जी, तो सबरे बर क्या कह रहे हैं आप? यस, हम्म, तो कहने का अर्थ ये है कि आप सब रिवीजन सीरीज़ में आइए। मेरा आईडी क्या कह रहे हैं, काला बिकम गोरा, या तो काला बिकम गोरा in the presence of light. Relationship, relationship को कहिए ना, बिकॉज रिलेशनशिप के चक्कर में पड़ेंगे तो आप बेहतर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि NEET अगेन NEET बहुत बड़ा एग्ज़ाम है और इसके लिए बहुत मेहनत करने की ज़रूरत पड़ती है, और मेहनत एक डायरेक्शन में करने की ज़रूरत पड़ती है। अगर आपका डायरेक्शन डाइवर्स हो जाए, आपका डायरेक्शन अलग हो जाए, तो आप अच्छा नहीं कर पाएंगे, आप अच्छा नहीं कर पाएंगे। इसलिए मेहनत एक डायरेक्शन में होना चाहिए। गणेश थापा जी, बिल्कुल सही आपने क्वेश्चन पूछा कि सर पीडीएफ शेयर कर दो टेलीग्राम के ऊपर। गणेश थापा जी, फर्स्ट अप्रैल से ये सीरीज़ शुरू होगा, ठीक है। मेरे टेलीग्राम के ऊपर आपको नोट्स मिलेंगे, मेरे टेलीग्राम के ऊपर मेरी एक बुक भी आ रही है, आप सबको पता होगा, मोस्ट प्रोबेबली फर्स्ट अप्रैल से लॉन्च हो जाएगी, अमेजोन और फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल होगी, NEET 2012 का, और काफ़ी अमेजिंग बुक है, काफ़ी इनोवेटिव आइडियाज़ उसमें लगाए हैं। वैसे तो आपको बहुत सारे एम सी क्यू के बुक मिल जाएंगी, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस बहुत सारे अलग-अलग पब्लिकेशंस की होती हैं, बट इसमें जो यूनिकनेस है वो बहुत ही अद्भुत है। बारह साल तेरह बारह साल का पेपर है और हर पेपर के बीच में, मतलब लास्ट में O M R sheet place किया गया है। उस ओ एम आर शीट के ऊपर फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो का अलग-अलग कॉलम है। अगर आप पेपर 2020 का कर रहे हैं, 2019 का कर रहे हैं, 2018 का कर रहे हैं, तो आपने फिजिक्स में कितना स्कोर किया, केमिस्ट्री में कितना स्कोर किया, बायो में कितना स्कोर किया, फिजिक्स में कितना गलती की, कितना सही हुआ, तो इन सब चीज़ का एक वहाँ पे डाटा रहेगा और उस डाटा से आप अपने आप को जज कर पाएंगे कि मेरा जो प्रिपरेशन का वे है सही जा रहा है या नहीं जा रहा है, ठीक है। तो काफ़ी काफ़ी एक इनोवेटिव आइडिया है। और बाकी मैं टेलीग्राम के ऊपर अब बहुत एक्टिव हो गया हो, हो रहा हूँ। फर्स्ट अप्रैल से आपको नोट्स बहुत ही एक ऑथेंटिक क्वेश्चंस के कुछ सेट भी दिए जाएंगे, तो आप मेरे टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ जाइए। Doctor S K Singh M M C. Yes, happy Holi, happy Holi Shiv Prakash. Holi तो बेटा तभी खेलेंगे जब आप सिलेक्शन आपका होगा, तब तक के लिए no Holi, no Diwali, no anythings, only study study study. Chemistry में प्रॉब्लम है सना जी, तो सबसे पहले आप, अगर आपको लगता है कि केमिस्ट्री में प्रॉब्लम है तो आप सबसे ज़्यादा केमिस्ट्री पे फोकस करें। मतलब आपका फोकस का रेंज जो है ज़्यादा होना चाहिए केमिस्ट्री के ऊपर, बिकॉज केमिस्ट्री आपका वीक है। हम्म, हिंदी मीडियम के लिए कुछ कर दो। अक्षिता जैन जी, दो हज़ार इस इस साल के अंत तक मेरी हिंदी में भी एक बुक आएगी जो काफ़ी मददगार होगी आप सबके लिए। तो थोड़ा वक्त लगेगा, अच्छे काम करने के लिए थोड़ा वक्त लगेगा, ज़रूर करते हैं। फिजिक्स अभी से करो तो हो सकता है क्रैक। गौरव पवार जी देखिए, जब जागो तभी सवेरा, अभी भी लेट नहीं हुआ है। अगर आप डेडिकेटेड और डेस्परेट तरीके से मेहनत करते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि आपको कोई रोकने वाला होगा। ज़रूर आप NEET को क्रैक करेंगे, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। आ, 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 हिंदी मीडियम वाले एमबीबीएस जरूर, हाँ हिंदी मीडियम वाले एमबीबीएस करते हैं, ऐसे क्या है, बिल्कुल करते हैं, क्यों नहीं करते हैं। दिल में जुनून होना चाहिए, इसमें कोई वो थोड़े ना है। मार्क्स नहीं आते सर क्या करें? मार्क्स के लिए लक्ष्मण जी आपको मेहनत करने की ज़रूरत है, अपने कंसेप्ट को इन्हांस करिए, अपने थ्योरी पे ज़्यादा तवज्जो दें रेदर देन प्रैक्टिसिंग एमसीक्यू, वो फ़ायदा नहीं होता है। अगर आपका थ्योरी मजबूत है तो आप दुनिया का कोई भी एमसीक्यू कर लीजिए, आप सही करेंगे। जब आपका थ्योरी ही हिला हुआ है, जब कंसेप्ट ही हिला हुआ है, तो एमसीक्यू प्रैक्टिस करने का कोई आ, मतलब होता नहीं है। हम्म कुछ और NEET एप्लीकेशन का डेट जैसे ही आएगा मैं ज़रूर बताऊंगा, ज़रूर मैं बताऊंगा। कंटिन्यूटी कैसे बनाएं? देखिए सिराउजीन जी, कंटिन्यूटी एक ऐसा चीज़ है जो हम सबको बड़ा ही चिंतित करता है और कंटिन्यूटी ही सफलता का सार है, सफलता का रहस्य है। कंटिन्यूटी बहुत ही टफ चीज़ है, मैं समझ सकता हूँ। कंटिन्यूटी को मेंटेन करना really it's a very tough process. But याद रखिए, महात्मा गांधी ने कहा था, एक सेंटेंस कहा था, उस उस बात को मैं दोहराना चाहता हूँ। उन्होंने कहा था कि अगर कोई भी व्यक्ति अपने दैनिक दिनचर्या को फॉलो करता है और डेडिकेटेड होकर फॉलो करता है, एक भी दिन मिस नहीं करता है, वो व्यक्ति इस दुनिया में सफल इंसान के तौर पे जाना जाएगा और वो सफल होगा। कहने का अर्थ ये है कि अगर आप अपनी दिनचर्या को मेंटेन करते हैं, जो आपने ठान लिया है कि मुझे आज फिजिक्स दो घंटा पढ़ना है, केमिस्ट्री दो घंटा पढ़ना है, बायो दो घंटा पढ़ना है और डेडिकेटेड होकर पढ़ना है, चाहे कुछ भी हो जाए, तो आप सफल होंगे, इसमें कोई भी दो दो राय नहीं है। देखिए, टारगेट बड़ा बनाना अच्छी बात है, मैं टू डू की बात कर रहा हूँ, वो टारगेट अलग है। आपको डॉक्टर बनना है, it's that's great, ये टारगेट तो होना ही चाहिए।
मैं इस बात की बात कर रहा हूँ कि अगर आपने पढ़ाई का टारगेट बनाया है कि मुझे आ, करीब आज पूरे दिन में आठ घंटा पढ़ना है, तो आठ घंटा से कम नहीं होना चाहिए, सात घंटे पर रुक नहीं जाना चाहिए। ये खुद से इनर थॉट्स क्रिएट करें, है ना। कभी-कभी ऐसा होता है कि पढ़ने का मन नहीं करता है, कहते हुए चलो अब तो पढ़ ही लिया है, अब अब कितना, और एक घंटा बाकी है, फिर भी क्या होता है, दैट्स कॉल्ड अथक प्रयास। अथक प्रयास का मतलब है बिना थके प्रयास करना। एक होता है जी तोड़ मेहनत, मन नहीं कर रहा है फिर भी अपने जी नहीं कर रहा है पढ़ने का, फिर भी अपने जी को तोड़ दिया और मेहनत कर रहे हो। तो सफलता उन्हीं के हाथ में नसीब होती है, सफलता उन्हीं के दरवाजे को खटखटाती है जो मेहनत करते हैं, जिन्होंने मेहनत का दामन थामा हुआ है, जिन्होंने अपने जी को तोड़ दिया है और पूरी शिद्दत से मेहनत किया है, उन्हीं को सफलता नॉक करती है, टक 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 टक, चलो बेटा AIIMS चलो, चलो बेटा मौलाना आज़ाद चलो। मेहनत का कोई विकल्प नहीं है, मेहनत का कोई भी विकल्प नहीं है। और मेहनत के बिना आप अगर सोचेंगे कि आ, सफल हो जाएं तो हरगिज़ नहीं, मतलब NEET तो छोड़ दो, अपने लाइफ में सफल नहीं हो पाएंगे। जितने भी महान व्यक्ति बने हैं आज के हिस्ट्री में, जो भी आप महान व्यक्ति को जिनको समझते हैं, बिना मेहनत के आगे वो बढ़ ही नहीं सकते हैं। सबने बहुत मेहनत किया है, तभी आप, मैं और हम सब उन लोगों को जानते हैं क्योंकि उन्होंने मेहनत किया है। तो आपको भी मेहनत करना है ताकि आपको, मैं, आप और आपके अलावा और भी बहुत सारे लोग जान सकें। तो मेहनत का दामन थामिए, सफलता झक के आपके साथ आएगी और आपको कहेगी कि बेटा चलो, कहाँ चलोगे, ठीक है। तो मेहनत कीजिए, खूब मेहनत कीजिए और एक डायरेक्शन में मेहनत कीजिए। देखिए क्या होता है कि NEET एस्पिरेंट में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये होती है कि हमारा जो दिमाग है एक जगह केंद्रित नहीं हो पाता है। हम चाहते तो हैं कि बहुत अच्छा करें, बट हम घिरे रहते हैं रिलेटिव से, फ्रेंड्स से, पता नहीं किससे किससे, और हम डाइवर्ट हो जाते हैं और डाइवर्जन ही आपको ले डूबेगा। तो एटलीस्ट 120 दिन, अप्रैल मई जून जुलाई, 120 दिन डाइवर्जन से बचें। 120 दिन जो है अपने डाइवर्जन से बचें, इधर उधर के थॉट्स से बचें, सिर्फ पढ़ाई करें, सिर्फ पढ़ाई करें। पढ़ाई करेंगे तभी हो पाएगा, तभी NEET में सिलेक्शन हो पाएगा, अदरवाइज़ नहीं हो पाएगा। मैं आपको एक छोटा सा इंसिडेंस बता रहा हूँ। जिस वक्त करीब साठ दिन बचे थे, यानी दो महीने बचे थे मेरे एग्ज़ाम में, NEET जिस दिन में जिस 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 वक्त मेरा सिलेक्शन हुआ था, मैं इतना पढ़ता था। मैं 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 अपनी तारीफ़ नहीं करता हूँ, मैं हमेशा से अपने बारे में बहुत कम बताया है आज तक सोशल मीडिया पे। बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं, इवन बहुत सारे एजुकेटर, बहुत सारे टीचर भी जानना चाहते हैं Dr S K Singh का क्या है। एक चीज़ आपको बताता हूँ कि जब मैं पढ़ रहा था, जब मेरे साठ दिन बचे हुए थे, तो उस वक्त मुझे ये नहीं पता चलता था कि शाम को छः बजे हुए हैं या सुबह के छः बजे हुए हैं, इतना ज़्यादा डेस्परेट होकर पढ़ता था। तो आपको भी ऐसे ही पढ़ना पड़ेगा, जान फूंक देना पड़ेगा, तब जाके सफलता मिलेगी। ऐसे सफलता नहीं मिल पाती है। जान फूको, जान लगाओ। आपको पता है कि क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कब पढ़ना है, सब आप जानते हैं, सबको पता है। एन सी ई आर टी से ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना होता है, पी वाई क्यू बारह साल का करना होता है, रिवीजन करना होता है, एवरी वन नो। बीस लाख के, सोलह लाख के, सोलह लाख के स्टूडेंट जानते हैं इस चीज़ को, बट सोलह लाख के सोलह लाख के स्टूडेंट का सिलेक्शन नहीं हो सकता है। इसलिए नहीं हो सकता है कि किसी भी रास्ते में वो चलते चलते रुक जाते हैं, शायद रिवीजन करना कम कर देते हैं, पी वाई क्यू करना कम कर देते हैं, कुछ ना कुछ ऐसा करते हैं कि ताकि आप उस रेस से आगे निकल जाते हैं और वहीं पे रुक जाते हैं। इसलिए जो है आपको रुकना नहीं है, आपको करते रहना, मेहनत करते रहना, भले आउटपुट कम आए, भले ही आपके टेस्ट में कम मार्क्स आए, भले ही आपके नेगेटिव ज़्यादा हो, रुकना नहीं है कभी भी, थकना नहीं है कभी भी, कभी भी अपना हौसला कम नहीं करना है, आगे बढ़ते रहना है, आगे बढ़ते रहना, बढ़ते रहना, बढ़ते रहना। और देखिएगा एक दिन मंजिल, एक दिन मंजिल ज़रूर मिलेगी, एक दिन नाम के आगे डॉक्टर ज़रूर लगेगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका इतना प्यार, इतना सपोर्ट के लिए। जो भी आपको लगे कि कुछ प्रॉब्लम है या कुछ भी प्रॉब्लम है, आप कमेंट में लिखिए, ज़रूर मैं इसको रिस्पॉन्स करूँगा और आपको सपोर्ट करूँगा। मेरे क्लास में आ सकते हैं आप, और ट्यूसडे से फिर से हम शुरू करेंगे, सुबह नौ बजे और शाम को आठ बजे। क्लास में आइए, पढ़िए, मन लगा के पढ़िए। मेरे से जितना हो सकता है मैं भरसक प्रयास करता हूँ कि आप सबको बेस्ट दे सकूँ, अपना एक क्वालिटी कंटेंट आपको दे सकूँ। Thank you so much all of you, thank you.